हेलो एवरीवन, नमस्कार, राधे राधे, सभी को वंदे मातरम। कैसे हैं? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, सभी की तैयारी बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। मैं RRB NTPC के उन सभी मित्रों के लिए वीडियो बना रहा हूं जो बच्चे सोचते हैं कि सर जैसे मैं एनटीपीसी की तैयारी कर रहा हूं, मुझे ये पता करना है कि कंपटीशन कितना हो सकता है। यानी पिछली बार जो कंपटीशन था उसके मुताबिक अगर इस बार देखें तो कंपटीशन हाई है या मैक्सिमम हम उतना ही स्कोर लेकर चले तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। जैसे पिछली बार हमारी जो कट ऑफ गई थी ओवरऑल, अगर हम ट्वेल्थ लेवल की बात करें, अंडर ग्रेजुएट की बात करें, तो सर समथिंग हमारे 80 के समथिंग सबकी गई थी, पिचहत्तर से 80 के बीच में सारी कट ऑफ गई थी। तो क्या इस बार भी हम 80 का एवरेज लेकर चले, मतलब कितने मार्क्स लेकर आए कि हमारा सिलेक्शन हो जाए, हमारा ये आपका मुद्दा होना चाहिए, ठीक है। तो टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं, कंपटीशन कितना है वो तो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आइए जान लेते हैं पूरी वीडियो को, और साथ में आपको ये भी बताऊंगा, मार्क्स के साथ साथ ये भी बता दूंगा कि आपको इन टॉपिक को ही पढ़ना है और आपको कुछ अलग से नहीं पढ़ना। सिलेक्शन अगर लेना है तो उन बातों को ध्यान रखना, ठीक है भैया। चलें शुरू किया जाए, आइए शुरू करते हैं फटाफट से आज की इस वीडियो को। सबसे पहले हम आज बात करने वाले लेवल किसके लिए, अंडर ग्रेजुएट की, ठीक है। अंडर ग्रेजुएट वाले बच्चे जो हैं हमारे 21 जोन में किसमें कितना कंपटीशन है, कितने फॉर्म भरे गए हैं, ये सारी बातें हमको जानना है आज। तो क्या सभी लोग तैयार हैं चीजों को समझने के लिए, जानने के लिए? एक बार कमेंट कर देंगे, ठीक है भैया। सभी को राधे राधे, सभी को नमस्कार, सभी को जय हिंद। आ जाओ। तो सबसे पहले हम 21 जोन में हम सभी जोन को चेक करेंगे किसमें कितना कंपटीशन है, यानी हम देखेंगे कि एक पद पर कितना कंपटीशन यहां पर बन रहा है, ठीक है। तो अप्रोक्स यहां पर हम बात कर रहे हैं जिसको आपको समझना पड़ेगा। बस आपको ये देखना है कि सर जब हम तैयारी करते हैं तो हमें एक, एक मोटा मोटा में वो मिल जाता है कि यार हमको ये है कि इस टारगेट को हमें बीट कर रहा है, है ना। बोलो हाँ सर। देखो जैसे कि इस बार बात की है, लगभग हमारे यहाँ पर जो फॉर्म भरे गए हैं वो चौंतीस लाख, तैंतीस चौंतीस लाख के समथिंग फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है। पर अगर हम बात करें कि जैसे फॉर्म भरे, कुछ बच्चों के फॉर्म रिजेक्ट भी होते हैं, जिसके पेमेंट नहीं हुआ था, किसी का फॉर्म फोटो की वजह से रिजेक्ट हो गया, साइन की वजह से, या कोई चीज इंफॉर्मेशन गलत डाल दी जिस वजह से, तो बहुत सारे बच्चे बाहर हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर हम 30 लाख का आंकड़ा भी लेकर चलेंगे तो हमारा कंपटीशन कितना होगा एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट। अब आपको पता है यहाँ पर आपकी जो कट ऑफ होती है वो लेवल के हिसाब से अलग अलग लेवल की लगती है, जोन के हिसाब से, ठीक है। तो आप उसी को देखो कंपटीशन कितना है। आरआरबी अहमदाबाद की सबसे पहले बात करें तो आपको पता है यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट ट्वेल्थ लेवल के 210 ही पद थे, जिसमें चौबीस लाख, चौबीस लाख, चौबीस लाख बाईस हजार यहाँ पर फॉर्म भरे गए, ठीक है। जिसमें एक पद पर जो कंपटीशन है, जो एक पद पर यहाँ कंपटीशन आ रहा है वो ग्यारह सौ तिरपन बच्चों का आ रहा है। इसी प्रकार अजमेर की बात करें तो इकहत्तर यहाँ पर टोटल वैकेंसी थी, जिसमें इक्यानवे हजार सात सौ फॉर्म भरे गए और कंपटीशन बारह सौ इक्यानवे बच्चों के बीच है। ऐसे ही बेंगलुरु में 60 पद थे और लगभग आपके नवासी हजार फॉर्म भरे गए, जिसमें हमारे चौदह हजार चौदह सौ तिरासी बच्चों के बीच कंपटीशन है।
ऐसे ही भोपाल में यहाँ पर वैकेंसी कम थी अट्ठावन, पर फॉर्म यहाँ पर भी इकहत्तर हजार के समथिंग भरे गए हैं, जिसमें यहाँ पर भी बारह सौ के समथिंग आपका यहाँ पर पर सीट का आंकड़ा आ रहा है। अगर भुवनेश्वर की बात करें तो छप्पन पदों पर अड़सठ हजार के समथिंग फॉर्म भरे गए हैं, कंपटीशन यहाँ भी बारह सौ के समथिंग है। बिलासपुर में एक सौ बावन पद भरे गए हैं, एक सौ बावन पदों पर दो लाख उन्नीस हजार फॉर्म भरे गए हैं और जिसमें एक पद पर चौदह सौ तिरानवे बच्चे बैठे हैं। चंडीगढ़ में दो सौ सैंतालीस पदों पर तीन लाख चौवन हजार फॉर्म भरे गए, यहां पर कंपटीशन चौदह सौ तैंतीस बच्चों के बीच है। आप ये मुझे कमेंट करके बताइए आपने किस जोन के लिए फॉर्म भरा है। मैं आपको बहुत अच्छी बात बताने वाला हूं जो आपके काम आएगी। प्लीज जल्दी से कमेंट करके सभी बताएं कि आपने किस जोन के लिए फॉर्म अप्लाई किया है। सभी एक बार कमेंट कर दीजिए, ठीक है, सभी एक बार कमेंट कर दीजिए। आ जाओ, आरआरबी चेन्नई की बात करें तो एक सौ चौवन, एक सौ चौरानवे सॉरी यहाँ पर टोटल हमारे क्या थे पद थे, जिसमें एक लाख चौहत्तर हजार फॉर्म भरे गए। कंपटीशन आठ सौ छियानवे बच्चों के बीच है। गोरखपुर में एक सौ बीस पदों पर एक लाख इक्कीस हजार फॉर्म भरे गए, कंपटीशन एक हजार आठ बच्चों के बीच है। गुवाहाटी में एक सौ पिचहत्तर सीट पर दो लाख पच्चीस हजार फॉर्म भरे गए, कंपटीशन बारह सौ पिचासी के बीच है। बहुत सारे बच्चे जम्मू से हैं जिन्होंने एक सौ सैंतालीस पदों पर भी एक लाख बारह हजार फॉर्म भरे गए हैं और दोस्तों एक पद पर यहां पर सात सौ इकसठ बच्चों के बीच कंपटीशन है। आपका कोलकाता की बात करें तो चार सौ बावन पद हैं, चार सौ बावन पदों पर चार लाख पचास हजार, साढ़े चार लाख के समथिंग फॉर्म भरे गए हैं। कंपटीशन यहां पर भी हजार के समथिंग पहुंच पा रहा है। मालदा की बात करें तो मालदा में टोटल ही ट्वेल्थ लेवल के लिए बारह पद थे, सिर्फ बारह, जिसमें छह हजार तीन सौ तिरसठ सौ पद में और पांच सौ पच्चीस का कंपटीशन यहां पर भी देखने को मिल रहा है, यानी एक पद पर इतने बच्चे। इसी प्रकार मुंबई में छह सौ निन्यानवे पद और छह सौ निन्यानवे पदों पर छह लाख बीस हजार फॉर्म भरे गए, कंपटीशन आठ सौ छियानवे बच्चों के बीच है। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा यहाँ पर आपको मुंबई में ही पद दिख रहे थे, इसीलिए बच्चों ने क्या किया, जिसको देखो उसने यहाँ पर मुंबई ही भरा है, क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पर कंपटीशन, यहाँ पर वैकेंसी ज्यादा है तो यहीं से भरते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर छह लाख बीस हजार का आंकड़ा यहाँ पर हो जा रहा है। मुजफ्फरपुर में अड़सठ वैकेंसी थी तो सड़सठ हजार फॉर्म भरे गए, कंपटीशन नौ सौ पिचासी के बीच है। बहुत सारे बच्चे प्रयागराज से भरा है, प्रयागराज जोन से, तो यहाँ पर भी आप देखो चार लाख सत्तर, यहाँ पर भी काफी अच्छे फॉर्म भरे गए हैं और कंपटीशन यहाँ पर भी बारह सौ बच्चों के बीच है। अगर पटना की बात करें तो पटना में आप देखिए सोलह वैकेंसी पे तिरपन सौ और यहाँ पर कंपटीशन कम है तीन सौ इकतीस पर सोलह वैकेंसी है, ठीक है, कम ही है। रांची में देखो, रांची में छिहत्तर पदों पर इकहत्तर हजार, सोचो वैकेंसी सिर्फ छिहत्तर है, कितने भरे गए इकहत्तर हजार, तो कंपटीशन नौ सौ चौंतीस के बीच है, बहुत है भाई। सिकंदराबाद में 89 पदों पर छियासठ हजार नौ सौ, यानी कि सत्तर हजार के समथिंग ही मान लो भाई, तो कंपटीशन सात सौ इक्यावन के बीच है। सिलीगुड़ी में आपके बयालीस पदों पर उन्नीस हजार फॉर्म भरे गए, कंपटीशन चार सौ बावन बच्चों के बीच है। और आपका तिरुवनंतपुरम में एक सौ बारह पदों पर तिरानवे हजार फॉर्म भरे गए, कंपटीशन आठ सौ तीस का यहाँ पर भी देखने को आंकड़ा मिल रहा है।
अब आपने यहाँ पर इन आंकड़े में सबसे पहले ये देखा कि सबसे ज्यादा जो पद थे, बच्चों ने सबसे ज्यादा फॉर्म भरे गए हैं, तो यहाँ पर मुंबई से सबसे ज्यादा फॉर्म पहला तो मुंबई से भरा गया है, दूसरा प्रयागराज से भी अच्छे खासे फॉर्म भरे गए हैं, और आपका ये रहा दो सौ सैंतालीस चंडीगढ़, ठीक है, यहां से सबसे ज्यादा, और दो सौ दस यहां पर क्या है अहमदाबाद। तो यहां पर आपकी यहां पर क्या थी, यहां पर वैकेंसी क्या थी, थोड़ी ज्यादा थी, तो बच्चों ने यहां पर भर भर के यहां से देखो छह लाख यहां पर मुंबई में फॉर्म भरे गए, चार लाख के समथिंग प्रयागराज में, चार साढ़े चार लाख, साढ़े तीन लाख के समथिंग चंडीगढ़ में, और ढाई लाख के समथिंग अहमदाबाद। इतना कंपटीशन यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी थी, ठीक है। पर आपको पता है जहां पर वैकेंसी ज्यादा होती है तो सारे बच्चे वहां पर भरते हैं, और यूट्यूब का ट्रेंड है कि जहां पर जैसे किसी टीचर ने बताया कि यहाँ पर वैकेंसी, यहाँ पर क्या है, बहुत वैकेंसी अच्छी है, फॉर्म यहाँ पर लोग कम भरेंगे, तो तुम लोग वहां के लिए अप्लाई करो, तो भाई सारे वहां पहुंच जाते हैं, तो जो सेफ होता है उसको भी रेड बना देते हैं, ठीक है। तो क्या होता है भाई, अभी देखिएगा ये जो डाटा है ये अप्रोक्सीमेट डाटा है, ठीक है। सर ग्रेजुएट का बताइए, ग्रेजुएट का अभी मैं आ, अभी नहीं बनाया, अभी ये सिर्फ ट्वेल्थ लेवल वाले बच्चों के लिए है, ठीक है ना भाई। आ जाओ, एक वीडियो में सारी चीजें नहीं हो सकती दोस्त, ठीक है। आ जाओ, शायद मैं, मुझे लग रहा है ग्रेजुएट लेवल का कमल सर ने बताया होगा। चलिए मेरी बात समझनी है पहले, सभी लोग समझ लेंगे, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, जो हम यहाँ अंडर ग्रेजुएट की आपने देखा, तो यहाँ पर आपको देखो ये अप्रोक्सीमेट है, ठीक है। कोई ये ना सोचना कि ये ऑफिशियली है, ऑफिशियली नहीं है। ऑफिशियली मतलब जो आईटीआई के द्वारा जो आएगा डाटा उसके द्वारा आपको दो चार दिन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। पर आपको होता है कि बच्चे को लगता है कि सर मुझे जो तैयारी करनी है, मुझे सर थोड़ा मोटा मोटा डाटा पता चल जाए ना तो मैं तैयारी में अपना लग जाऊं, उस हिसाब से कॉम्पिटिशन क्या मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, ठीक है ना, पहले ही सोच लेता हूँ, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया है मोटा मोटा कि आपका एवरेज कितना रहेगा। अब जैसे यहाँ पर दो लाख बयालीस हजार है, अब जैसे डाटा आएगा हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे होगा, ठीक है, कोई बात नहीं है, पर आपको ये पता चल गया कि सर मुझे जो तैयारी करनी है कितने बच्चों के बीच करनी है। अब इससे ये तो होगा कि सर अगर मुझे, अगर मैं मानता हूं मैंने प्रयागराज से फॉर्म भरा, ठीक है, और यहां पर एक पद पे बारह सौ कॉम्पिटिशन है, ठीक है, तो आपको बहुत तगड़ा कंपटीशन है। मैं कहता हूं अगर यहां पर हजार बच्चों के बीच भी कंपटीशन, अगर डाटा आया उसमें एक हजार के बीच भी कंपटीशन बताया गया, तो आप बताओ क्या कंपटीशन तब भी तगड़ा है ना। तो मैं अभी से कहता हूं आप तैयारी में इस प्रकार लगो, इसको मानकर आप तैयारी करो बहुत बेहतर तरीके से, ठीक है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो तैयारी करने का एक मोटिव होना चाहिए, वो मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है, तो कोई दिक्कत परेशानी की जरूरत नहीं है, ठीक है। सर मैंने प्रयागराज जोन से भरा था, अच्छा सर मैंने कोलकाता से भरा था, ठीक है, चलो अच्छी बात है। अब चलो बिल्कुल ध्यान से सुनना भैया, ठीक है, इसमें सारा डाटा मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब सभी लोग ध्यान से सुनना, सभी जितने भी साथी बैठे हैं, देखो हमें क्या करना है, सबसे पहले आप समझो कंपटीशन को बीट करना कैसे है। हमें यह सोचना है कि सर जो हमारी वैकेंसी, आप एक बात समझना, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से। जैसे अभी इधर देखो आप, अहमदाबाद में दो सौ दस वैकेंसी थी, दो सौ दस वैकेंसी थी, यहां पर प्रयागराज में तीन सौ नवासी और मुंबई में छह सौ निन्यानवे। अब मुंबई में छह सौ निन्यानवे वैकेंसी थी, तो सीबीटी वन में आपको क्या करना होगा, अगर आप मुंबई जोन से भरा आपने, मान लो मुंबई से भरा, अब वहां पर वैकेंसी कितनी थी, छह सौ निन्यानवे, ठीक है।
अब आपको इस वैकेंसी का पंद्रह गुना बच्चा ही कहाँ लिया जाएगा, वो यहाँ पर लिया जाएगा, ठीक है। तो आप ये देखो टोटल ट्वेल्थ लेवल में अगर आप देखोगे, आप उसके हिसाब से भी देखना तो देख लो टोटल ट्वेल्थ लेवल के लिए कितनी वैकेंसी थी, उस वैकेंसी का पंद्रह गुना बच्चा कहाँ आएगा, सीबीटी टू में आएगा, ठीक है। तो क्या आप उस लायक हैं? मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, अभी मैं बताऊंगा सिलेबस क्या पढ़ना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, वो आपको बता देता हूं, ठीक है। आप मेरी एक छोटी सी बात समझेंगे सभी लोग को तो दिक्कत कोई नहीं आएगी, ठीक है। आज तो आप एक बात देखेंगे कि सर हम लोग यहाँ पर कुछ तो समझना पड़ेगा हम लोगों को, बोलो हाँ सर। तो आप एक बात करिए सर, यहाँ पर क्या है, सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के हैं। अब हम ऐसा क्या करें, सभी लोग बिल्कुल बड़ी प्यारी सी बात सुनिएगा, मैं ये कह रहा हूं कि आपको ऐसी क्या तैयारी करें कि सर मैं सीबीटी टू में आ जाऊं, करना पड़ेगा ना। देखो बिना मेहनत के तो कुछ नहीं होगा, ये तो आप भी जानते हैं, है ना। तो मैं बस आपसे ये कह रहा हूं, आप मुझे बताइए आप ऐसी क्या तैयारी करेंगे कि आप सीबीटी टू में बैठ पाएंगे, आपका ही क्यों नंबर आएगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ आपको स्पेशल तरीके से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और जो बातें मैं बता रहा हूं अगर आप उसको पढ़ लेते हैं, मैं गारंटी से कह रहा हूं आप सिलेक्शन ले लेंगे। आप मेरी बात बिल्कुल ध्यान से देखना, ठीक है। तो सीबीटी टू में बैठने के लिए पहले सीबीटी वन क्लियर करना पड़ेगा और ये दोनों तैयारी हम आपको डायरेक्ट करा देंगे, ठीक है। जैसे माँ बापू बैच है उसके द्वारा आपको दोनों की तैयारी एक साथ हो जाएगी, ठीक है ना। अब बिल्कुल ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है। ये एक डाटा है, बिल्कुल ध्यान से देख लो, ठीक है। यहां पर ये reasoning है, ये मैथ का डाटा है, कहां से अभी तक कितना कंपटीशन रहा है वो आपके सामने पूरा डाटा मैंने लगा दिया है, आप देख सकते हो। जैसे आपका अगर reasoning में बात करें तो कोडिंग डिकोडिंग आपका एक ऐसा टॉपिक है जहां से चार से पांच क्वेश्चन अभी तक पिछली 2018 की वैकेंसी, 2016 में जो वैकेंसी आई थी भाई 2018 में ntpc आया था, इसका एग्जाम 2021 में हुआ था, तो वही आपका ये है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? तो हमें यही समझना है विकास भैया कि किसमें सबसे ज्यादा कंपटीशन है, मतलब कहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो कोडिंग डिकोडिंग से पूछे गए हैं। उसके बाद नंबर, नंबर सीरीज और अल्फाबेट से तीन से चार क्वेश्चन। दूसरा यहां पर अगर देखा जाए दो से तीन क्वेश्चन स्टेटमेंट कंक्लूजन से हो गया, दो से तीन क्वेश्चन आपका क्लासिफिकेशन हो गया, ब्लड रिलेशन आपका आने ही आना है फिक्स है, मैथमेटिकल reasoning से दो क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पर कॉज एंड इफेक्ट से भी, एक्शन से भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सब कुछ मेंशन कर दिया है। इसी प्रकार आप देखोगे तो मैथ के यहाँ पर यह भी दे रखे हैं जिसके द्वारा आप सारा कॉम्पिटिशन कर सकते हैं। हाँ सर क्वेश्चन तो बन रहे हैं पर स्पीड नहीं आ रही है, नब्बे मिनट में कैसे करूं? ये तान्या बहुत अच्छा क्वेश्चन है प्यारे दोस्त, आप एक बार इसको ना आप स्क्रीन नहीं, मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूंगा reasoning बाय विकास सर पे, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आ जाओ, तो समझ गए इसको, ठीक है। तो ये मैथ reasoning का, ये मैथ का डाटा है, आपको एक बार देख लेंगे सभी लोग, और साथ ही साथ ये आपका जीके का डाटा है, ठीक है। इनको आप अगर एक बार बढ़िया से तैयार कर लेंगे ना तो मैं आपको कहता हूं सौ परसेंट श्योरिटी के साथ आपको कुछ अलग नहीं पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। आप इनको थोड़ा सा तैयार करना, जैसे आप हिस्ट्री पढ़ते हो, देखो जीएस बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है, तो जीएस में सबसे ज्यादा क्वेश्चन मॉडर्न से अब तक पूछे गए हैं, दो से तीन क्वेश्चन, ठीक है। और उसके बाद आपका क्या होता है, मिडवल से, ठीक है, जो एंशिएंट होती है बहुत कम पूछी जाती है, तो पांच से छह क्वेश्चन आपका हिस्ट्री से पूछे जाएंगे और पांच से छह क्वेश्चन आपके यहाँ पर स्टेटिक से पूछे जाते हैं, जैसे खेल, लोक नृत्य, राजधानी, मुद्रा, जनसंख्या, इस प्रकार। सात आठ क्वेश्चन हमारे यहाँ पर करंट इवेंट जो चलते हैं उनसे पूछे जाते हैं, करंट अफेयर से।
यहाँ पर इनकी सबसे ज्यादा महत्वता है। और उसके बाद आता है पॉलिटी। ज्योग्राफी से कम क्वेश्चन आते हैं, पॉलिटी से आते हैं। पांच से छह क्वेश्चन आपके यहाँ से उठ रहे हुए हैं, ठीक है। चार से पांच क्वेश्चन बायोलॉजी से, ठीक है। केमिस्ट्री बहुत कम है, ठीक है, और फिजिक्स बहुत कम आता है, ठीक है ना। आ जाओ, इसी प्रकार इकोनॉमिक्स से भी आपका एक दो क्वेश्चन आपका बनता है। तो हमें सबसे ज्यादा ध्यान किस पे देना है, मिडवल और मॉडर्न पर ध्यान देना है, पॉलिटी और स्टेटिक और करंट, ये अपनी मजबूत रखना, और साइंस में अपनी बायोलॉजी पर थोड़ा पकड़ बनाए रखना, ठीक है। तो आप सिलेक्शन बहुत आराम से ले लेंगे। अब देखो सिलेक्शन के लिए आपको क्या करना होगा। अगर बहुत सारे बच्चे हैं कि सर अभी तो मेरी शुरुआत है, अभी हमने फॉर्म वॉर्म भरे हैं तो अभी तैयारी में लगे हैं, तो अब सर इतनी जल्दी सिलेक्शन कैसे हो, ठीक है। यानी कि अगर हमें हमारी तैयारी बिल्कुल ना हो तो हम कैसे सिलेक्शन ले पाएंगे। तो देखो अगर आपकी तैयारी नहीं है, अगर आपकी अगर आपकी तैयारी नहीं है, अगर आपकी जो तैयारी है, ठीक है, आपकी तैयारी नहीं है, तैयारी क्या है, तैयारी नहीं है, तैयारी नहीं है तो क्या करें, क्या करें, क्वेश्चन मार्क लग गया आपके माइंड में, आ जाओ। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहला चीज, सबसे पहले अपना सिलेबस पता करिए, ठीक है। सबसे पहली चीज होती है अपना सिलेबस, आपका सिलेबस क्या है उसको पता करिए। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, मेरा मुद्दा यह है कि मैं आपको कुछ अच्छी बात बताऊं जो आपके एग्जाम में काम आए, ठीक है। सबसे पहली चीज सिलेबस को पता करिए और उसी सिलेबस को टॉपिक वाइज नोट्स रेडी करिए, टॉपिक वाइज पढ़िए। ऐसा नहीं बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, यूट्यूब पे दो वीडियो देखी और अपना की सर जी हो गया काम, ऐसे नहीं होता। सिलेक्शन लेने के लिए हमें जो भी चीज टॉपिक वाइज पढ़ते हैं, जो भी हम टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं उसको एकदम बेसिक से पढ़ना पड़ता है। Basic, basic to advance, basic to advance. भाई पेड़ तो बहुत होते हैं, पेड़ तो बहुत होते हैं, पर बरगद और पीपल जैसा नहीं होता, ठीक है ना, जो उनमें क्वालिटी है। पता क्यों? घर तो बहुत होते हैं भाई, घर के घर ढह जाते हैं, ठीक है, अच्छे अच्छे पुल ढह जाते हैं, पर आपने एक बात देखी, अंग्रेजों के जमाने के पुल आज भी हैं, ठीक है ना। हमारे यहाँ इलाहाबाद में भी एक कर्जन ब्रिज है ऐसे, ठीक है, आज तक टिका हुआ, क्योंकि इनकी खासियत है। आप देखो अगर किसी पेड़ की जड़ मजबूत है ना तो पेड़ क्यों गिरेगा, वो गिरने का मतलब ही नहीं है। जब दो किलोमीटर इधर भी फैल रहा है, इधर भी फैल रहा है, चारों तरफ फैला हुआ है, कैसे गिर जाएगा, मतलब ही नहीं है। तो अपनी जड़ को मजबूत करो, मतलब अपने जो आपका सिलेबस है, आपका reasoning है, मैथ जीके है, उसका बेस मजबूत। बच्चा बेसिक नहीं पढ़ना चाहता, बच्चा कहता है सर हमें तो तगड़े तगड़े क्वेश्चन कराओ, ऐसे नहीं होता। कोई टीचर पढ़ाएगा एकदम बेसिक से फिर एडवांस लेवल तक ले जाएगा, तब सिलेक्शन होगा। तो बेसिक टू एडवांस पढ़िए और जो भी टॉपिक वाइज पढ़ते हो आप उसी टॉपिक वाइज मॉक, मैं इसी की बात कर रहा हूं, अलग से मॉक नहीं किया अभी मैंने, इसी की टॉपिक वाइज आप मॉक लगाइए, ठीक है। जैसे बहुत सारे बच्चे क्या कहते हैं, सर अभी तो मेरा सिलेबस कवर नहीं हुआ तो मैं मॉक टेस्ट कैसे लगाऊं, और लगाने फिर भी है, मैंने कहता स्टार्टिंग से लगाना शुरू करो। कैसे करते हैं सर, स्पीड कैसे आएगी, तान्या मैं वही बताने वाला हूं दोस्त, स्पीड कैसे, क्योंकि हमें नॉलेज के साथ साथ स्पीड भी जरूरी है, क्योंकि हमें सौ क्वेश्चन क्या करने हैं, नब्बे मिनट में करना है।
नब्बे मिनट में। अब ये तो सौ क्वेश्चन क्या है, तो reasoning reasoning के हुए ना, ये तो reasoning reasoning के है, है ना। आ जाओ भाई, अगर reasoning की बात करें भाई, आप एक बात देखो यहाँ reasoning reasoning के क्वेश्चन जो है तीस क्वेश्चन है, है ना। तो बड़ी बात है ना, हमें सिर्फ reasoning थोड़ी ना करनी है, हमें जीके भी करने हैं, हमें चालीस ये भी देखने हैं, हमें तीस यहाँ पर आपको मैथ भी देखने हैं। सीधी सी बात है भाई, हमें टोटल सौ क्वेश्चन को देखना है नब्बे मिनट में, बड़ी बात है ना, बड़ी बात है। तो इनको कैसे करना है उस बात को ही बताने जा रहा हूं दोस्त, ठीक है। अब समझना, तो सौ क्वेश्चन नब्बे मिनट में कैसे करेंगे वो भी बताऊंगा, सुन लो। तो आपको क्या करना है, आप एक मॉक की किताब लेके आना, सुन लो बिल्कुल प्यार से मेरे भाई बहनों, जितने मेरे भाई बैठे बहना बैठी हैं, प्यार से समझा रहा हूं क्योंकि आप मेरी बहन जैसे भाई जैसे हैं, तो समझ लो थोड़ा सा, ठीक है। तो टॉपिक वाइज एक मॉक का आपका आता है बीस सेट तीस सेट का, लाओ, जब खत्म हो जाए फिर दूसरा फिर तीसरा, ऐसे लेके आओ, ठीक है। तो क्या करना है, टॉपिक जो भी पढ़ो, जैसे किसी टीचर से तुमने जो भी टॉपिक पढ़ा, जैसे मैं reasoning पढ़ाता हूँ, अगर मैंने आज कल रात को मैंने श्लोक्स पढ़ाया था, है ना, तो उसी टॉपिक को मॉक में करो, टॉपिक वाइज भी हो गया, साथ में मॉक भी लगा दिया, आपका स्कोर कितना है आपको पता करना है। जब आपका 50 परसेंट, 50 से 70 परसेंट आपका हो जाए, तब क्या करना, उसके बाद आप प्रीवियस ईयर, जैसे 50 परसेंट हो जाए, आप फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना शुरू करना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना शुरू करना, और फिर लगाना मॉक, और वो भी कौन से, मिक्स वाले, मिक्स वाले। अब आपको सारे टॉपिक की नॉलेज है ना, अब आप मिक्स लगाइए। तो क्या होता है, मॉक टेस्ट और पीवाईक्यू लगाने से हमारी स्पीड बढ़ती है। और एवरेज लगाइए कम से कम दो से तीन आप डेली, डेली कम से कम दो से तीन। बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा विकास सर तो आप ज्यादा बता रहे, दो से तीन, बिल्कुल ज्यादा नहीं है, बिल्कुल ज्यादा नहीं है, ठीक है। सब बच्चों से पूछो जो मेहनत कर रहे हैं ना, वो पांच पांच सेट भी लगा रहे हैं दिन में, ठीक है ना। एक बैंक का बच्चा ना पूरे दिन बैठे आठ आठ सेट लगा रहा है, जब जाके उसको लग रहा है कि अभी भी कंपटीशन बीट नहीं कर पाऊंगा। आपको कंपटीशन देखना है बच्चा, कंपटीशन को देख के चलिए। तो कम से कम डेली, अभी ज्यादा नहीं तो दो का टारगेट तो बना सकते हो, एक मॉर्निंग में लगा दो, एक इवनिंग में, दो तो आराम से ऐसे भी लग जाएंगे, ठीक है ना। तो दो भी लगाओगे तो हो जाएगा। तो टॉपिक वाइज पढ़ो, ठीक है, उसी टॉपिक की आप मॉक पढ़ो, फिर पीवाईक्यू सेट और मॉक टेस्ट का जब ये आपका कवर हो जाए, फिर इन दोनों को साथ में लेकर चलना, ठीक है, इतना हो जाएगा। और साथ में जब आप सत्तर परसेंट अपना सब, जब सत्तर परसेंट सिलेबस आपका खत्म हो जाए, तब आप क्या करना, ऑनलाइन, ऑनलाइन क्या लगाना, ऑनलाइन आप मॉक देना, ऑनलाइन मॉक देना, और ऑनलाइन ही क्या करना है, टेस्ट देने हैं, ठीक है, इस प्रकार। तो जो बच्चे कह रहे हैं ना सर मेरी स्पीड नहीं आ रही है, स्पीड लाने का सबसे आसान तरीका होता है ऑनलाइन मॉक और ऑनलाइन टेस्ट देना। क्योंकि हम क्या करते हैं, हम, हम जब घर में बैठे रहते हैं ना, एक घंटे में हमने मॉक लगाया, हमें फर्क नहीं पड़ा, बस हमने कर दिया, तो टाइम की कोई वो नहीं थी ना। आप एक घंटे में reasoning reasoning कर रहे हो, एक घंटे में मैथ कर रहे हो, सोचो कितनी बड़ी बात है। आप मैथ को लेकर बैठे जिस सेट में आपने, बहुत सारे बच्चे तैयारी कर रहे हैं, मेरी बात से सहमत होंगे, जब आप तैयारी करते हो मैथ उठाते हो तो आधा घंटा निकाल देते हो सिर्फ मैथ मैथ में या reasoning में, एक मॉक में, यस या नो, यस या नो। तो आप वहां पर ऐसा क्या करेंगे, ठीक है, आप ऐसा क्या करें, सर बैच क्या बोले सर आपकी आज क्लास होगी क्या बैच में? हाँ होगी, आ जाओ, पाँच बजे होगी, सुनो ध्यान से। तो क्या करते हैं हम लोग, ये सोचते हैं कि यार विकास भैया ऐसा क्या करूँ मैं, ऐसा क्या करूँ कि इसको मैं कवर कर पाऊँ, है ना, कैसे कवर कर पाऊँ। तो स्पीड लाने का सबसे आसान तरीका मॉक ऑनलाइन लगाओगे तो सबसे पहले टाइम की पाबंदी रहेगी, इतने टाइम के अंदर करना है, ठीक है। तो आपको क्या है, टाइम के अंदर करना है, तो टाइम के अंदर कर दोगे तो स्पीड अच्छी आई। स्पीड के साथ साथ आपको स्कोर का पता चल रहा है, स्कोर कितना आ रहा है, और इसके नीचे परसेंटाइल बनाता है, परसेंटाइल कितना आपका अच्छा आ रहा है, ठीक है। तो जब आप सौ के अप्रोक्स आएँगे ना, सौ, एक सौ दो, एक सौ पांच, तो आप कहेंगे हाँ विकास भैया मैं अच्छा कर पा रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये जरूरी है, ये जरूरी है, स्कोर भी पता चलता रहेगा और ये भी है ना। तो आपको अभी नहीं करना ये वाला काम, ये तब करना जब आपका आधा सिलेबस कवर हो जाए, फिर आपका पूरा टारगेट इस पे होना चाहिए। दिन में मजा आ रहा है, दो दो कर रहे हैं, तीन तीन चार चार पांच पांच सेट लगा रहे हैं, ये तब करना जब एग्जाम क्या बचे, दो, जब दो ढाई महीने एग्जाम के बचेंगे ना, तब आपको ये काम करना है। अभी क्या करना है, अभी सिलेबस के पीछे पड़ जाओ और इनको कवर करना है, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोग यूट्यूब पर शाम को सात बजे से भी प्रैक्टिस कराते हैं, रात के ग्यारह बजे तक। आप यहां से भी अपनी तैयारी कर सकते हो, पर इनके लिए तैयारी यूट्यूब पर सिर्फ मैंने आपको हमेशा बताता हूं, यूट्यूब एक सिर्फ प्रैक्टिस का साधन होता है, ठीक है ना। आप भी जानते हैं यूट्यूब पे क्या होता है, सिर्फ प्रैक्टिस कराई जाती है, ठीक है, जिससे कि हम लोग जो बच्चे तैयारी कर चुके हैं, जैसे पिछली बार से जिन्होंने पिछली बार एग्जाम दिए थे या कोई और एग्जाम दे रखे हैं पहले, और उनका सिलेबस बहुत अच्छे से कवर है, तो सिर्फ प्रैक्टिस करें। यूट्यूब पर अगर मॉक टेस्ट भी वाई को लगाएं, उनके लिए है। अगर आपका सिलेबस तैयार करना है बिल्कुल बेसिक से, तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास धुरंधर एक टीम है मां बापू बैच के द्वारा, जो कि हमने शुरू कर दिया है। अब इसमें एक बहुत बड़ी बात है, इसमें एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है, ये नया बैच आया है, ये नया बैच आया है, फ्रेश बैच। इसके अंदर टीचर की क्वालिटी देखो, आप देखो, अगर हम एक जी एक ही जीएस का टीचर लाते हैं, एक मैथ और reasoning, तो reasoning और मैथ तो एक एक टीचर कवर करा देंगे, ठीक है। पर जीएस में अगर एक टीचर ही हिस्ट्री पढ़ाएगा या एक ज्योग्राफी से स्टार्ट करेगा तो आपका सब कुछ नहीं कवर हो पाएगा। इसलिए हमने हिस्ट्री के अलग सर, पॉलिटी के अलग, ज्योग्राफी अलग, इकोनॉमिक स्टेटिक अलग और साइंस अलग। यहां पर एक दो तीन चार पांच, पांच टीचर जीएस के हैं, जिससे कि आपको डेढ़ से दो महीने में सब कुछ कवर करा देंगे। जब एक टीचर ठान लेगा कि मुझे हिस्ट्री कवर करनी है तो ढाई से तीन महीने में हिस्ट्री खत्म, ठीक है। पॉलिटी का ज्यादा से ज्यादा ढाई महीने में ये खत्म हो जाएगा। ज्योग्राफी थोड़ा कम है, डेढ़ महीने में कवर हो जाएगी। इकोनॉमिक्स आपका लगभग मैं कहता हूं चालीस क्लास में ये खत्म, और स्टेटिक का पार्ट भी चालीस दिन में खत्म। साइंस जो है वो मान लो डेढ़ महीने का काम है, ठीक है। अब इस प्रकार सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो बहुत अच्छा प्लान है। और सबसे बड़ी बात, इतने सारे टीचर पढ़ा रहे हैं मात्र चार सौ अस्सी रुपए में, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। और बड़ी बात यह भी है, जो बच्चे इस ntpc के मां बापू बैच से तैयारी कर रहे हैं उनको एक बैच फ्री में मिलेगा ग्रुप डी का, यानी आने वाले ग्रुप डी जो आने वाली, अब तो ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी, तो वो बैच इसके साथ आपको फ्री में मिलेगा। Love you sir ji, love you मेरे दोस्त। तो टेंशन मत लेना, लाइव रिकॉर्ड दोनों फॉर्म में पूरी क्लासेस चलती हैं। कैसे होगा, कैसे इसको कवर करेंगे ये आप बता दीजिए सर। तो देखो क्या करना है आपको बता देता हूं। आपकी वीडियो के नीचे एक लिंक है जिसका है एप्लीकेशन का मालविया क्लासेस ऑफिशियल, उसको ऐप को डाउनलोड कर लेना। ये रहा, मैं आपको दिखा देता हूं कैसे आपको परचेस करना है, बिल्कुल ध्यान से देखेंगे।
सर क्लासेस चलेंगी क्या? हाँ क्लासेस चलने वाली, टाइम हो गया होगा, ठीक है, टाइम देख लेता हूँ, टाइम होने वाला, दो बजने वाले, क्लास चलने वाली है, ठीक है। आ जाओ, हिस्ट्री की क्लास चलने वाली है। देखो पेड कोर्सेज पे जाना है, ठीक है। जब आप App Download कर लेंगे, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, तो आप पेड कोर्सेज पे जाइएगा, सबसे ऊपर दिखेगा ntpc माँ बापू बैच। बस इसी में पंद्रह सौ निन्यानवे फीस है ना, इतनी फीस लगती है क्योंकि भाई ये सर, सारे टीचर पढ़ाते हैं। पर अभी दिवाली थी, दिवाली पे ऑफर रखा था, ऑफर खत्म हो गया था, बच्चों ने कहा सर दो तीन दिन का समय और दे दो, तो इसका अभी बढ़ाया है, ठीक है। अगर कोई बच्चा रह गया था तो वो अपना इसको परचेस कर लेना। बाय नाउ पे क्लिक करके आपको इतना नहीं पे करना, पंद्रह सौ निन्यानवे में आपको ऑफर बता रहा हूँ, एम वन टू। अगर आपको ये है कि सर मुझे डिस्काउंट चाहिए थोड़ा बहुत, तो आप यहाँ पर एम बारह लिखना, ठीक है। अब सबके बारह बढ़ाएंगे, पड़ोसियों के भी बारह बजा देंगे। कह दो आज कि सर अब मेहनत करेंगे, इस बार ठान लो कि सर आने वाली जो अगली दिवाली होगी वो हमारी सिलेक्शन वाली दिवाली होगी। तो चार सौ अस्सी रुपए में आपको ये दो साल का बैच मिल रहा है। और प्यारी बात यह है कि सीबीटी वन और टू दोनों इससे कवर होगा। साथ में इससे बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर मुझे तो इसके बाद ग्रुप डी का वैकेंसी आएगी, उसकी भी तैयारी करनी, सर अलग से बैच लेना पड़ेगा। नहीं सर, दो हज़ार पच्चीस में भी तो जो आपका आरआरबी का कैलेंडर आया है उसमें से तैयारी करूंगा, फिर मुझे बैच लेना पड़ेगा? नहीं लेना पड़ेगा, वो भी बैच इसके साथ क्या मिलेगा, फ्री। अब बताओ दो हज़ार पच्चीस तक कोई भी वैकेंसी आएगी वो इससे आप इस एक बैच लेने के बाद कभी भी बैच चेंज करवा कर तैयारी कर सकते हो, ठीक है। आ जाओ, तो आ, फैजल सब चलेगा, फैजल सब चलेगा। अगर अभी तीन चीज चलाई, ज्योग्राफी अभी हमने जीएस में तीन टीचर से पढ़वा रहे हैं, अगर हम सारी पांचों चीज एक साथ करा देंगे ना तो आप फिर कुछ नहीं कवर कर पाओगे। पहले अब एक, अब एक बच्चा ऐसा है जो एक एक घंटे भी नहीं पढ़ पा रहा था, ठीक है। अब सात टीचर अगर साथ के साथ पहले दिन से ही पढ़ाने लग जाएंगे तो बच्चे का तो मोटिवेशन ही गिर जाएगा। बच्चा कहेगा यार मुझे तो सात सात घंटे पढ़ने पड़ रहे हैं। नहीं, पढ़ना अच्छी चीज है, पर बच्चों को लगता है सर हमारे ऊपर तो प्रेशर डाला जा रहा है। तो हम पहले बेस बना रहे हैं। स्टार्टिंग में हमने क्या हिस्ट्री पकड़वा दिया, हिस्ट्री लेकर चल रहा है, हमने स्टार्टिंग में साइंस ले लिया है, ठीक है। और हमने क्या ले लिया, हमने पॉलिटी, हमने तीन क्लासेस स्टार्ट कर दी है, तीन क्लासेस हो गई हैं। अब आपकी कुछ दिन में आपकी यहाँ पर क्या चल जाएगी, हिस्ट्री पॉलिटी तो चल गया, अब ज्योग्राफी, कुछ दिन में आपका ज्योग्राफी भी चल जाएगा और हमारा स्टेटिक इकोनॉमिक्स, और इकोनॉमिक्स के बाद यहाँ पर स्टेटिक, इस प्रकार ये दोनों भी स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। इसलिए सब चीज प्लानिंग से चलती है, ठीक है ना। हम कुछ भी करेंगे ना, ऐसे नहीं होता कि हम सब कुछ एक साथ कर दें, ठीक है। आ जाओ, तो मेहनत कर रहे हैं, सात घंटे टीचर करेंगे, दो तीन घंटे आप खुद भी करोगे। तो मैं कहता हूं अगर दस घंटे अगर ऐसे पढ़ लोगे भाई, सात घंटे हमारे साथ, तीन घंटे घर बैठ के सुबह शाम मिलाकर अगर तीन घंटे भी कर लोगे तो सात तीन दस, कौन सिलेक्शन रोक देगा, कोई रोक ही नहीं सकता, ठीक है। तो बढ़िया तैयारी करो भैया। साथ साथ मैंने बता दिया दो साल की वैलिडिटी है और कभी भी चेंज कराना हो दो हज़ार पच्चीस के नवंबर तक, ठीक है, मेरी गारंटी है आपको पूरा बैच फ्री करा दूंगा। आप एम वन टू क्लिक कर देना यहाँ पर एम वन, जब आप कूपन कोड लगाओगे डिस्काउंट के लिए सत्तर परसेंट ऑफ हो रहा है आपका, ठीक है। एम वन टू से क्या होगा, आप जब भी कोई बैच चेंज कराना होगा मुझसे बता देना, मैं यहाँ क्लास में खड़े होकर तुरंत आपका बैच चेंज कर दूंगा, ठीक है। चलिए, तो सभी को राधे राधे, नमस्कार। बिल्कुल बेसिक से क्लासेस होंगी एडवांस लेवल तक, लाइव रिकॉर्डेड, चाहे आप कहीं पर ट्यूशन जाते हो, कोचिंग करते हो, ठीक है, कहीं जॉब करते हो, तो मैं रात को बैठकर तैयारी कर सकता हूँ, बिल्कुल, ठीक है, आप आराम से तैयारी कर सकते हो। उसमें पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे और कोई टफ टॉपिक होगा तो उसके हैंड राइटिंग नोट्स भी आपको मिलेंगे, सब कुछ, ठीक है। चलिए, सभी को राधे राधे।